Question number 4, exercise 5.3, class 10th mathematics. How many terms of the AP 9, 17, 25 dash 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 must be taken to give a sum of 63? तो इसमें AP क्या दे रखा है, 9, 17 एंड 25। तो सॉल्यूशन हम शुरू करते हैं। सबसे पहले गिवन लिख लेते हैं। Given A one that is equal to always A के इक्वल होता है 9 and D is equal to 17 minus 9 is equal to 8। और क्या दे रखा है, एन, एन हमारे क्या है, फाइंड आउट करना है। और S N, S N is equal to 636 and S N is equal to 633। और एस एन किसके इक्वल होता है, N by two, two A plus N minus one into D is equal to 636। N तो हमें फाइंड आउट ही करना है, तो उसका कुछ हो ही नहीं सकता। N is equal to two, A कितना है, 9 है, plus N minus one into D, D हमारा 8 है, is equal to 636 multiply by 2। इसे अभी 2 से मल्टीप्लाई नहीं करेंगे, पहले सॉल्व करेंगे, ठीक है ना। तो N nine to the eighteen plus, इसको हम ब्रैकेट खोल लेते हैं, eight N minus eight is equal to 636 multiply by 2। तो हमारा कितना आ जाता है, N eight N plus ten, eighteen में से एट के कितना बचे, टेन बचे, is equal to 636 multiply by 2। अब इस वाले ब्रैकेट को खोल लेते हैं, ये बन जाएगा हमारा eight N square plus ten N is equal to 636 multiply by 2। इस सब में 2 कॉमन है, ये भी 2 से डिवाइड हो रहा है, ये 2 से डिवाइड होकर 5 हो जाएगा, 2 से डिवाइड होकर 636 बच जाएगा। तो ये क्या बन जाएगा, four N square plus five N is equal to 636। यहाँ पे चाहो तो लिख दो डिवाइडिंग बाई 2, ठीक है। तो इसको इस साइड ले आते हैं, four N square plus five N minus six three six is equal to zero. ये सेकेंड डिग्री इक्वेशन बन गई। इसको हम क्या कर लेते हैं, अब इसमें हम एन की वैल्यू निकालते हैं। कैसे, बीच की, बीच की टर्म को इस तरह स्प्लिट करें ताकि उसका एडिशन कितना है, फाइव एन आए और मल्टीप्लिकेशन किसके, इन दोनों के इक्वल आए, ठीक है।
तो हम इसका कर लेते हैं। तो इसकी जो मल्टीपल इन दोनों के इक्वल आनी, तो फोर के हम अलग प्राइम फैक्टराइजेशन कर लेते हैं, two two the four and two one the two, और सिक्स थ्री सिक्स के अलग कर लेते हैं, इसे टू से कर लेते हैं क्योंकि लास्ट में सिक्स है, two three the six, two one the two, two eight the sixteen, two one the two, two five the ten, two nine the eighteen, nine और वन टेन, टेन और फाइव फिफ्टीन, फिफ्टीन थ्री से डिवाइड होता है थ्री से भी जाएगा, थ्री फाइव द फिफ्टीन और थ्री थ्री द नाइन, ये फिफ्टी थ्री आ गया, फिफ्टी थ्री किसी से नहीं जा रहे, फिफ्टी थ्री। इसकी multiplication sixty six three six होगी, इसकी मल्टीप्लिकेशन फोर होगी, इन दो, इन दोनों की मल्टीप्लिकेशन सेम ही रहेगी। अब बीच में हमें क्या चाहिए, इन दोनों के मल्टीप्लिकेशन से क्या चाहिए, फाइव एन, ये सारी मल्टीप्लिकेशन। तो हमारा देख सकते हैं यहाँ three to the six, six to the twelve, twelve and twelve four the forty eight, इधर ये फिफ्टी थ्री आ रहा है और ऊपर वाला फोर्टी एट आ रहा है। डिफरेंस कितना आ रहा है, इसका डिफरेंस देखें तो फाइव आ रहा है, तो हमें ये मिल गया। तो नहीं आता तो फिर हम किसी और चीज़ को से चेंज करते हैं, फिफ्टी थ्री को टू से मल्टीप्लाई करते, बाकी सबके मल्टीप्लाई सब्सट्रैक्ट या एडिशन करके करते हैं, ठीक है ना। <clears throat> तो ये हमारा क्या बन गया, फोर एन स्क्वायर, तो प्लस प्लस वाला फाइव है ना, तो फिफ्टी थ्री हम प्लस वाला रखेंगे, plus fifty three n minus forty eight n minus six three six is equal to zero, ठीक है ना। ये चीज़ समझिए, ऐसे ऐसे करते हैं, सिक्स थ्री सिक्स की फोर से मल्टीप्लाई करते हैं, उसके बाद हम प्राइम फैक्टराइजेशन करते हैं, लेकिन उसकी ज़रूरत नहीं करने की, क्योंकि इसकी इसको इससे मल्टीप्लाई करने के बाद पहले हम टू से करते हैं, फिर टू से करते हैं, फिर यहीं पे आ जाता है, ठीक है। इसमें हम क्या कॉमन है, कुछ भी कॉमन नहीं आ रहा, सिर्फ एन ही कॉमन, तो एन ही ले लेते हैं। अंदर क्या बच जाता है, फोर एन बच जाता है प्लस फिफ्टी थ्री। इसमें क्या कॉमन है, सबसे पहला एन कॉमन है, और क्या कॉमन है, फोर्टी एट। फोर्टी एट में से क्या निकल सकता है, अंदर कितना बचा है, फोर बचना चाहिए, फोर से डिवाइड करेंगे तो ट्वेल्व बचता है, यानी कि ट्वेल्व हमारे इसमें निकल सकता है। कितना बचा अंदर, फोर एन बचा और माइनस प्लस फिफ्टी थ्री, क्योंकि माइनस ही बाहर आ चुका है। Fifty three is equal to zero, इसको डिवाइड करोगे तो फिफ्टी थ्री आएगा, ट्वेल्व से डिवाइड करोगे फिफ्टी थ्री आएगा, क्योंकि ये, ये जब हमने स्प्लिट ठीक कराया तो यहाँ पे जो आ रहा है four n plus fifty three, यहाँ पे भी four n plus fifty three आ रहा है। इसमें हम four n plus fifty three common ले लेंगे, यहाँ क्या बचा, एन बचा, और इस साइड क्या बचा, माइनस ट्वेल्व बचा, इज इक्वल टू ज़ीरो। इसका मतलब क्या हुआ, Four n plus fifty three is equal to zero and n minus twelve is equal to zero. It's implies n is equal to minus fifty three upon four and n is equal to twelve. तो n तो निगेटिव में नहीं हो सकता, तो n की वैल्यू हमारी क्या आएगी, ट्वेल्व ही आएगी। N can not be negative, fraction में भी नहीं हो सकता है। So n is equal to twelve. हमें n ही फाइंड आउट करना था, तो हमारे किसके इक्वल आ गया, ट्वेल्व के इक्वल आ गया। क्वेश्चन नंबर फोर यहीं ख़त्म होता है। ओके, लाइक एंड सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा।